हेई गाईज असलाव अलेकुम से स्याकार लायोप अच्छों के हम भी बहुत अच्छे हैं मैं हुरानिया मैं हुरो है और आप देख रहे हिंदुस्तानी का पर एक्षुन तो हम आगे आपके लिक न्यू वीडियो लेका और अस वीडियो का टाइटल है डॉक्टर जाकिर नैक ओन हिंदु और तो पर अत्याशार डॉक्टर जाकिर नायक रिप्लाई टू देवकी नंदन ठाकुर जी महराज यस बहुत अमेजिंग टाइटल है इसका तो देखते हैं क्या अत्याचार हो रहा है हमारी हिंदु बेहनों के ऊपर टेक है जो कि बहुत तो यह वीडियो पहले देखते हैं क्या बताइगे इस वीडियो में उसके बाद फिर आप लोगों से बाते करेंगे डॉप्टर जाकी नयक्स का भी रिप्लाय सुनेंगे और देव की नंदन जो हिंदु पंडित हैं उनका भी सवाल सुनेंगे तो चलो देखते हैं बेना किसी त्के आई शेकते ही तैम यस गहए पहले आपके पास आई भाहमुला गादूइ ती जिस में मैंने आपको एक पत लिखा था हैCollा गुरू जी मैं इतनी परेशान हो चुकी हूँ जो किस से परिशान है आप रोई ये मत बताईए क्या परिशान है आपकी हमें बताईए कौन सी बताईए क्या हुआ ये बच्ची क्यों रो रही है आपकी हमारी बताफ़ान है हम भी बहुत परिशान है क्यों है पिटिकी साधिय ने दो हजार सोले में कीती इसको लेकर दो महीने भी पाने री पाई उनों लोगों ने तो निकालने के बाद ये तब से आपके पास माइके में हैं तो आप कियो इतने साल से आप घर जाने की कोशिश क्यों ने की गुरू जी एक बार गई एक फायार हो गई मेरे के लाव जब आप गई तो आपको अकेरे जाना और अपने घर में रहना है वो आपका घर है गुरू जी वो लोग नहीं घुशने देते हैं चलो फिर आप भगवान के भरोसे छोड़ो भगवान सबच्छा करेंगे जो आप अच्छे से अच्छा अपने लिए सोच सकते हैं वो सोचिएगा और भगवान कचिंतन करते रही है कचान सुनते रही मेरा नाम नित्यानन यादाब है जिस बीबी को एक दो तीन चार बच्चे हो और उसकी एक दो तीन गलती पर पती के ओर से तलाक दे दी जाए फिर उसकी सादी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आउरत हो जाती है ऐसी इस्तिति आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने विभिन जलसों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुसलमान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पंच रुप्या का एक बकरा धाकर भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ति पूजा गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आपसे गुजारिस करूंगा बार बार दर्खस करूंगा कि आप मुझे सब्ष्ट कर लिए मैं इसी वक्त धर करूंगा मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा हिदा देना आल्ला के हाथ में मैं आपको जवाब दूँगा इंशाला भाईसाब का सवाल है कि फिर वो आउरत जाके बाजारी आउरत बन जाती है हिंदू धरब में तलाग है यह नहीं तो इसलाम धरब में तलाग क्यों है बेसिक आपका सवाल है का इसलाम मजब में तलाग क्यों है बराबर हिंदू मजब में नहीं यह आपका बेसिक सवाल में गॉस्पल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नमबर पांच उसमें पढ़ेंगे वर्स नमबर 31 और 32 इट अब इन टोल ऑफ दोल टाइम धाव शेल नोट गिव बिल ऑफ डिवोस बट आई सें टू यू पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है लेकिन मैं केता हूं अनलेस आपक किसी और के साथ गलत काम करते हैं फिर यह डिवोस दे सकते हैं तो यह बाइबल में डिवोस की एक शर्त है उसके लावा डिवोस नहीं दे सकते हैं और हिंदू मदब में बिलकुल सही फरमाते हिंदू मदब में डिवोस ही नहीं है यह इंडिया में जो हो रहा वो इंडियन करना चाहिए क्योंकि निका एक मिसाक एजो कुरान मजीद में लिखा है निकाह इस मिसाक साइना है विट्वीन मिया भी ओर और मर्द अब शादी करते है निकाह एक मिसाक है सेकरेड कॉविनेंट कांट्राक्ट है हम मिया भी भी होंगे अभी कित्वी बार आप जब साथ अच्छा चल जाता है कई बार पार्ट्न आपको पसंद नहीं आता हूता हिए कि ने तब क्या गरतें प्यार से उसके साथ पाठो जातें इसीलिए जब यह कौंट्रेक्ट अप मिया भीवी का करते हैं कौंट्रेक do त्म आप कौंट्रेक के compatible नहीं है जरूरी नहीं है कि बीवी गलत होना चाहिए या शोर्वर होना पष्चे बहुत आपके बार दूनों अच्छे बसने तो अगर नियां भी स्भी comparatif नहीं है होसकता है दोनों अच्छे है लेकिन incompatible ने नहीं मतलब इन अब में बराबर जचता नहीं है कि आप आएंगे मगरबी मुलके जो कस्टम्स है रीटी रिवात अलग है हिंदुस्तान के अलगे बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना इस्टन कलचर अलग है अंग सिट्था में मानते हैं हम वैसटन कंट्रे में बिखनी में घुमते हैं आपकी बीवी बिखनी में घुमेंगी तो आप लात मा रहें उसको ना फैस्टन धन्री में चलताय आप समझें के northern दाॉब मैं समाचता है लेकिन अचिक अदरां मेरा के जाब मेरा जवाब पूरा ने również मेरा जवाब पूरा ने हो तो अगर आपके बीवी बिकनी में घुमेंगी तो आप वह लेगी वह जाओ अपने अपने घर पे जाओ डरी में चलता है कि मीवी बिकनीमें फिल्की को इस अacement रखने और हो सकता है कि दोनों में से एक अच्छा नहीं है हो सकता है दोनों अच्छे नहीं तीन जीज़ हो सकती है दोनों अच्छे लेकिन नहीं है या दोनों में से शोहर अच्छा नहीं या बीवी अच्छी नहीं या हो सकता है कि दोनों अच्छे नहीं तो ऐसे मुक्य पे बीवी और शोहर बात करे बाई क्या प्रॉब्लम है ऐसे ने का बीवी नमक ज़्यादा दाली खाने में आपने बोला तलाक तलाक अब नमक नहीं ज़्यादा पसंदो बोलो बीवी को भाई नमक कम डालो बीवी के घर के तरफ से बीवी के तरफ से एक आर्बेटर लेक्यादा के लिए शोर के तरफ से एक कोई बड़े को लेक्यादा के लिए एक मीटिंग करो प्रॉब्लम सॉल्ब करो समझता हो जाता है फिर भी ने प्रॉब्लम सॉल्ब होता है तो फिर आप तलाग दे सकते हैं तलाग तलाग देने का तरीक है तलाग तलाग ने तलाग दो फिर तीन महिने रुको फिर ट्राइल पिरिड है इज़त का मुका इस दर्मियान तीन महिने में आपने तो बड़े जोड़ से बोले मैं बीवी के बिना रहे सकता हूँ दो अफ़ वहर आपके एक बहन हैं आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते है। आपकी बहन नाया आपके बाद के बहन के पास आती है। बाई साब, वो शोहर जो आपने मेले तलाश के बिल्कुल गलत आदमी, क्या हो गया? वो रोज मुझे मारता है, क्या बाते है? वो शराब पी के रोज मुझे मारता है, रोज मुझे जल्म करता है, हर रोज बिना वजे मुझे मारता है, मैं उसके खिद्मत करती हूँ, मैं उस हर रोज मारता है आप अपनी बहन को पसंद करेंगे कि उसके साथ ही जीए कि आप पसंद करेंगे वो तलाक लेके दूसरे के साथ शादी करें अगर आपकी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश किया एक सार बात पता चलता है कि वो आदमी अच्छा नहीं है शराबी है जुवारी है रोज आपकी बहन को मारता है उसके साथ गरत हरकत करता है अपने दोस्तों को लादे आपकी बहन के साथ होने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या करेंगे आप पसंद करेंगे आपकी बहन इसको जहलते रहे या पसंद करेंगे वो उसको छोड़ तो दूसरे से शादी करो, आप क्या पसंद करेंगी, हिंदू को छोड़ो, मुस्लिम को छोड़ो, आप क्या पसंद करेंगी, मैं तो, मैं अगर इस तरे का मेरा बहान हरकत करेंगी, बेन हरकत ने, आपका भेनों भी हरकत कर रहा है, बेन तो बोच अच्छी आपकी, बेन तो टुम फॉप मिला है तुम उसी का सेवा करो धर हो जाती है और की बात में आपकी बात कर रहा हूं धर्म पर बात में आऊंगा मैं उसके दर्म से ने पूछ रहा हूं आप आपके लिगन से कहा है आपने शोर के आप्स मत करो खितमत करने के बाद भी रोज मारता है उसकी क्या गलती बिचारे आपकी भेंगी आप बोलेंगे बर्दाश्ट करो आपको खल कोई मानने लगेंगा रोज आप जल्म करने लगेंगा अगा बर्दाश्ट करेंगे आपकी बीवी आपको रोज मारेंगे आके बेलंसे बेलंसे रोज मारेंगी वह अच्छी माशियलार्स की है रोज आपको मारेंगी आप उसको तनकार लेके देंगे रोज आपको मारेंगे आप क्या करेंगे हैं कौन रिक्योएश मैं आपसे पूछता हूँ आपकी भी विरोजा क्या पाकिस्तान रिपोर्टार में भाई साब पाकिस्ता आपको अगर आपकी बीवी रोस मारती है हां आइए रोस आपको मारती है रोस जा कि भायर एष करती है अब क्या करें रहे किनि ऋंको समझाए में नहीं समझती है और रहा किनि है क्रस्तथी एस प्लैंड PARC त्याए अधर बात आप दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा टेलेविशन पे इन लोग क्या करते हैं पाकिसां को टार्गेट करते हैं तुसरे एक धर्म मिला देते हैं या तो फिर कुछ जवाब ने रहता है तो पाकिसां किसी कंट्री के बात करने लगा आप बाकिसां क्या करेगा लोगिक तुम जवाब दो तुमारे साथ दो ना पाकिसां इसमें क्या करेगा है कुछ भी मतला हो आप क्या उसको की लिए से बांदेंगे वह जहापड़ आप गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लों का आवरत है रोज मंदिर जाती है और प्रार्थना करती है है इस वार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए बाई साब आपकी बीवी बहुत अच्छी है अन्हम्दुलिल्ला इसमाने इस बीवी की बातने कर रहा हूं मैं कह रहा हूं अगर है पोड़िकल अगर आपकी बीवी इस होती आपको भगवान ने अच्छी बीवी दिये तो आपकिसमत वाले है अगर आपकी बीवी साईली और थो तब क्या करते थे जो परसंट हो सकते हैं लेकिन आम में करेंगे हैं हम मुसल्मानों के समाज में जाते हैं और देखते हैं कि रोज तलाक दीय जाते हैं मुसल्मान पे बाद में आऊंगा ना में पहले आपसे बीवी आप डी पीर हर्कत करने लगी यहां का बेन हो variance कि अधनी को रूज मारता है आप क्या करता करेंगे एक पोसंट हो गाया जहां प्रभिक का भी परны में कितना भी परिशान कर ती इंकी बहन का या इन बीवी कितना भी परिशान करें इसको बांध के रखो वो सहते रहो लेकिन छोड़ो मत तलाग मत दो तलाग गलत चीज है लेकिन वो भले सहते हो उसके जुल्म को अगर इसी बीवी होती थी तो क्या करते थे आईसा तो हो नहीं सकता है आप किस्मत वाले भाई साब ने तमाम मुस्लमानों का हम सोच रखने वाले हैं सुसका है सब दूंगा आपको मैं आप से सवाल को आपके साथ ऐसी हरकत हुए आपकी बहन को अगर कोई रोज मारता है आपका भेव नोवी रोज परिशान करता है लाल पिला करता है शराब पीता है जुवारी एड tak क्या बोलेंगो श्मार नहीं होगा यह बात मैं बने क्य तुम जा उसके कदमों में जाके पड़े रहो कदमों में मारता है उसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में ही मर जाओ तो क्या ये इंसानियत है नहीं अईसे धर्म को मानते हैं जी अईसे धर्म को मानते हैं कि जो शोहर अगर पती के दुवारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते हैं ये किदर लिखा है आप ऐसी किताब में मानते हैं अगर ऐसी किताब में लेगा तो हर शोहर अपने बी सुर्द के एक दो सक्किते हैं आप जो बोल रहे इसी लिए जितनी नाइंसाफी ओरफूं पे हो रहे हिंदुस्तान में उसकी वजे यह है उसकी वजे है कि हिंदु पर जेब नाइंसाफी होती है वो चुपचप दहिन करती है क्यों उसको ओञताना चाहिए मुसल्मान आरोते आवाद उटा दिये तो आपको दिखने में आता है जो आप बोलते है तलाक कितने लोग का तलाक यह पूछेंगे मज़पिट में लाखो लोगे कितने लोग का तलाक हो तो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा आपको बाई साब यह आपकर सर्वे लेंगे कितने लोग का तलाक हो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा अभी तो हिंदू राश्ट है जो कोट में दायर कर दिया जाते हैं इसलिए तलाक अगर तलाक की फिसद देखे जाएंगी तो मैकसिमम मैकसिमम दो या तीन फिसद होगा लेकिन ये दो या तीन फिसद पे जो जुल्म होता है हो सकता है पांच फिसद पे जुल्म हो रहा है तीन फिसद आवरत आवाज उटा रही है हिंदू के अंदर कितना जुल्म हो रहा है वो सैन कर रही है क्योंकि लोग बोलते हैं वो जाएंगी, जननत में, क्या सही है ये, ऐसा धरम हो सकता है, कि जलुम करे, आने तुमारा शोहर तुमारा इशवर, और शरावी भी है, जुवारी भी है, तुमको मारता भी है, तुमारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है, फिर भी इशवर, कैसा इश्वर? इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है बाई साब इश्वर एक है उपर वाला इश्वर है शोहर कभी इश्वर होता नहीं हाँ शोहर की इज़त करना चाहिए लेकिन इज़त करने की हद होती है अगर हद से बाहर हो जाता है तो इसलाम में इजाज़त है कि वो अलग हो सकते है शोहर भी अलग हो सकते है आउरत भी अलग हो सकते है तरीके है तलाख है खुला है निकाह फस्क है तो इसके अंदर इसलाम में कहा गया है कि शोहर की इज़त करो ये भी कहा गया है शोहर को कि बीवियों के अच्छा बरताव करो, अल्ला के रसूल फर्माते है, कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो, जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है, खुसूसां अपनी बीवियों के साथ, तो पुरान में लिखा है, और अधिस में भी लिखा है, कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए, और बीवियों से कहा गया है, कि आप अपने शोहर की देखबाल करना चाहिए, खुरान में लिखा है, बकरा में सुरा नमबर दो, आयत नमबर 187 में, कि आपकी बीवियां शोहर के लिबास है, और शोहर बीम्यों कि लिबास है लिबास तुम्त एक फिनों क सहरा देते एक फिनों को प्रेख करते है एक दूसरे को भीटिफाई करते है ये इसलाम है इसदा कॉंट्राक्ट उसका मतलम ने कि अपने शादी कर ती तो जिलम भी करो इसलिए सबसे ज़राथ और अगर आउरतों पे जल्म हो रहा हो हिंदुस्तान में हो रहा है गाओं गाओं ने जल्म हो रहा है लेकिन आवाद में उटकूर के आप जैसे भाई करेंगी लिए है जो बॉलेगे और मेरा भाई बोलता है जन्नत जाईए कैसा ये कैसा इनसाफ है इसे लोग दुआ करेंगे इसे बाई से मुझे निजात दो ये बाई से छुटका रहा दो और इसलाम में जल्म करना हराम है जल्म बरदाश करना हराम है आप अगर जल्म का साथ देंगे तो आप भी दोशी है वो जन्नत में तो जाएंगी तुम जाएंगे नर्क में समझे बाई साब बाई साब इसलाम में भाई का धर्म है कि अपनी भेन की रक्षा करे अगर भेन पे जल्म हो रहा भाई बोलेगा जाओ जाओ तो बेन तो हो सकता है स्वर्ग में जाए बिचारी बरताश करिए तुम नर्क में जाएंगे तुम को कुन बचाएंगा क्या बाई साब आप नर्क में जाना चाहते है स्वर्ग में बाई साब इसलाम मानता हूँ आपका बाद आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्क में स्वर्ग में ही तो जाना चाहेंगे तो आप अपने बेन को नर्क बना रहे जिन्दगी को और आप जाना चाहते हैं स्वर्ग में हाँ आप अगर अवरत होती थी तो अगर खुदा आपको अवरत बनाता था और आप पे जल्म होताद आप क्या करते थे हाँ वो धर्म होना चाहिए जो सारे इनसान को यक्सा मानता है कुरान शरीफ में लिखा गया है सुरह अजुरात में सुरा नमर उन्चास आयत नमर तेरह में या अयुवन नासु इन्ना खलकनाकु ए इन्सानों हमने तुमें एक जोड़े से बनाया मर्द और अउरत के और आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे से को पहचान सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इन इन्सान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते है तक्वा कुरान में एक इन्सान दूसरे इन्सान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बनियाद पे ना पैसे के बनियाद पे ना रंग के बनियाद पे ना देश के बनियाद पे लेकिन तक्वे आपके बुनियात पे तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Party आप अच्छे इंसान बन सकते जबी आप अच्छे इंसान होंगे, Righteous इंसान आप खुद अपनी बेहन के लिए हक नहीं चाहते तो आप कैसे भाई ये फिर आप अपनी बेहन को कहते हैं कि आप उसके कदमों में मरो क्योंकि आपका मजब कहता है, Righteousness, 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 Righteousness मालूम कैसा पढ़ेंगा कमस कब मुसल्मान औरते आवाद उठा रहे न चुकत देखा गया देखा गया क्या देखा गया यह पुछना चाहता हूं आपसे कि अगर जुम हो रहा है आपने बोले कि उसे चुप चाप सहन करना चाहिए अगर ऐसा करें तो अक्सर आदमियों जु मुसल्मान तो जादा जुम करेंगा तो मिचारी छोड़के चले जाएगी मैं पहस जाओंगा खाना मुझे पकाने पड़ेंगा फिर परावन ना चोड़के भाग जाएगी तो हिंदू तो अच्छा मारो भी कुछ भी करो एश करो रोज मारो तो भी में साथ रहेंगी कैसा हिंदूस्तान में भी गलत है शोहर बीवी को थोड़ी मार सकता है रोज शराप पी के जुआ खेलके मारेंगा तो पुलीस को पता चेलेंगे पूलीस भी अंदर कर लेंगा आपके बेनुई को आप समझने भाई साब आप समझने के नहीं समझत हैं लेकिन कबूल करना मुश के लिए भाई साब क्यूंकि देखा गया कि जितने भी वी को तलाग दिया गया उसकी दुबारा साधी अगर नहीं करा सका तो वह बैचिया बन जाती है बाजार में जाके जिसम बैचती है अगर आपके यह राहे तो आप दूसरी शादी करा हो ना इसलाम में दूसरी शाद की एक को छोड़के अकसर इधर विड़ोर्ट थे या डिवोसी थें अब समझे रहे ना तो इसलाम में अच्छी बात अगर आप डिवोसी से शादी करते हैं उसमें बुरा सुड़ी है हमारे हिंदुस्तान में एक कलंग है डिवोसी से शादी करना इसलाम में नहीं साभा की देखरो इतना असान मदब जरूरी है कि जबर ज़स्ति अगर स्क्वेर को आप राउन में डालेंगे फिट ने हो रहा है तो आप पाट करो अच्छे तरीके से प्यार से मुभबत के साथ उनको खाली पीजी कोट के अंदर जाके एक दूसरे को पर कीछर मत चालो प्यार से अल जरूरी क्या वो शक्त इतना जुम उठा है हथ तो आपको पता है लिकिन मानना मुश्किल आपकर आप रहा है जो तो थोड़ा उनका खुला सा कर देते तो मैं सोच विचार के देख लेता क्या सवाल आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते मानते लिकिन कबूल करना मुश्किल है तो दोस्तों जैसा का वीडियो था रेली जो पहले बात कर लेते हैं पंडी जी का पंडी जी क्या वोले कि वह तुम्हारा घर है आप जाके वहां पर रहे जाओ ऐसा नहीं होता है जो लड़िकियां होती है उनके उपर होता है जब ऐसा कोई भगाया जाता है जो कैसे को इनसान जाके रह सकता है डेक है जब घर उनका साधी मतला होता हूँ अवर jan पंडेजी तो बोल दिये, अगर पंडेजी इतने अच्छे है तो भाई आपको तो उन जो लड़की थी उनके साथ खड़े रहना था और उनको अन्याय दिलाना था उनको ठीक है और में जो उनका खड़े होके ना जो केस उल्टा हो गया कि उनके मारने का वोग लगा दिये न केस कर दिये, उनके साथ खड़े होके है, उनका केस लिखवाना था जो ऐसा गलत केस लिखे रहे है, पुलिस आले, आपको सपोर्ट करना चाहिए लेकिन जवाब क्या मिला, पंडेजी के तरफ से वही कि आप भागवा सुनो, कथा सुनो, आपका काम बन जाएगा, अरे कैस सवाल में इतना अच्छा जवाब दिया उन्होंने, जो कि लड़का मान रहा था, लेकिन मानने कलो ते या नहीं था, वो क्या सोच रहा है, मतलब कोई इंसान, मतलब मर्द है, तो वो औरत को दबा सकता है, इनका ठिंकिंग यही है, उनका यही था, कि कोई भी और अरत पेता कि हिंदू और मुसलिम का हिंदू में मेरा धरम अच्छा है, उनका यह कहना था, उसमें कुछ भी हो लड़की के साथ जितना भी लेकिन वो तलाक नहीं लेना चाहिए, तलाक गलत है, अन्याय हो लड़की के साथ, लेकिन वो वही रहेगी, तब ही आपको स्वर्ग मि जाएगा जैसा कि उन्होंने कहा, तो ऐसा नहीं है, पर तो आप एकदम बढ़ावा दे रहे हो सामने आले को, अगर कोई क्रिमिनल है तो क्रिमिनल को भी बढ़ावा दे रहे हो कि भाई तू आर रात दिन कुमार और बस वो लड़की तब भी तेरे पास रहेगी, ठीक है, इसा में सपोर्ट मिलेगा उनके जो दमाद है, ठीक है, उनको वो मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा और फिर वो ऐसी हरकत करते रहेगा, तो सुधरी कैसे इंसा है, और भलकी वो चीज है, जो कि दूसरा कि अगर कोई तलाक दे दिये, तो फिर वो लड़की वैश्या बन जाती है तो यह तो गलत चीज है, अगर वो ऐसा कुछ हो रहे तो भलकी लोगों को और सामने आके ऐसी ही लड़की है, जैसे जिनको तलाक हो चुका है, उनके शादी करना चाहिए है, और ऐसा नहीं होता है, इंडिया में अभी के जनरेशन में ऐसा, तो हम कभी केस ने सुने, अभी प्रक्राव उनके रहे जांडे बन्सक्रावतार है, पुध एक कि एक होना डिया वनस्लीड़ को चीज सहें म rendre चैए हम मतले है, जान मतलब होता है,। यह प्रिया है, जैसे और नवन आटना मष्किल अ से नक चीज मने तो द्सक्राव रहा है। तो उसाbon को पलाना है, अद तो इंसानियत की नजर से देखना चाहिए कोई भी चीज की गलत है तो उसको पढ़ना चाहिए कि सच में इंसानियत है कि नहीं किसी बुक में आप जिसको पढ़ रहे हो तो आपका क्या रहा है इस वीडियो के बारे में जरूर कमेंट बोक्स में कमेंट क्रिके बताना और कि लुग में तो क्ले पान एंदे लुग ये सू